हम सबकी लड़ाई है। जिस तरह से वसीम को मारा गया, आज वसीम के साथ होया है, कल किसी और के साथ भी हो सकता है कि करीबन 20 से पच्चीस हज़ार लोग इस धरने में मौजूद रहेंगे। कि सरकार उनकी है, फिर भी इतना टाइम लग रहा है क्यों? मेरे ख्याल से डेढ़ साल से ज़्यादा हो गया। शांतर शाह में एक लड़की का रेप कर दिया गया और उसको एक एक्सीडेंट का रूप दिया गया है। कोई भी आदमी रुड़की में परेशान नहीं होना चाहिए। हमारी पार्टी ने हमारे को टिकट दिया तो निश्चित तौर पे हम रुड़की से ही चुनाव लड़ेंगे।
पाँच अक्टूबर को हरिद्वार जिला प्रशासन के कलेक्टर ऑफिस पर एक विशाल धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसमें नगीना के सांसद व आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर रावण उस धरने को संबोधित करेंगे, वहाँ पर पहुँचेंगे, उनके नेतृत्व में धरने होना जा रहा है हरिद्वार में। उसमें जो खानपुर के विधायक उमेश कुमार, वो भी वहाँ पहुँचेंगे और उस समय आज़ाद समाज पार्टी के जो युवा नेता हैं जमाल अहमद, उनसे बात करेंगे, वो क्या अपील करना चाहेंगे इस धरने को लेकर क्षेत्र के युवाओं से। जमाल भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है दैनिक रुड़की में। क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से पाँच अक्टूबर को जो आपका विशाल धरना होने जा रहा है जिला कलेक्ट्रेट ऑफिस पर, उसको लेकर क्या तैयारियाँ हैं आपके द्वारा, किस तरह की तैयारी आपकी पूरी हो चुकी है?
सबसे पहले तो आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारा जो पाँच तारीख में डीएम कार्यालय पर जो धरना प्रदर्शन होने जा रहा है, हम यहाँ सुबह नौ बजे इकट्ठा होंगे रामपुर चुंगी से और हम सीधा कौर कॉलेज जाएंगे और कौर कॉलेज से हमारा जो पूरा काफिला है उसमें सभी समाज के लोग शामिल हैं और उसमें माननीय विधायक जी भी हैं और हमारे प्रदेश अध्यक्ष आज़ाद समाज पार्टी के और भीम आर्मी के। तो हमारा जो काफिला है वो कोर कॉलेज से चलेगा सुबह नौ बजे। तो मैं लोगों से यही अपील करना चाहूँगा कि उसमें सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में पहुँचें, क्योंकि वो लड़ाई हम सबकी लड़ाई है। जिस तरह से वसीम को मारा गया, आज वसीम के साथ होया है, कल किसी और के साथ भी हो सकता है, तो आगे ऐसी घटना ना हो तो उसी सब चीज़ों को लेकर हम ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और उसमें अभी तक मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ है।
ठीक है, तो आपकी कितनी तैयारियां इस धरने को सफल बनाने में और कितने युवा आप अब तक आपके साथ एकत्र हो चुके हैं?
देखिए, हमारे जो युवा यहाँ से चलेंगे, जिनको हम लेकर चलेंगे, करीबन 1500 से 2000 युवा तो हमारे साथ चलेंगे रुड़की से। और आप देख ही सकते हैं कि प्रदेश के जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं महक सिंह जी, वो रोज़ जाकर हर गांव में एक जनसभा कर रहे हैं कि लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इस धरने में पहुँचें। तो हमारा मानना है कि करीबन 20 से पच्चीस हज़ार लोग इस धरने में मौजूद रहेंगे।
तो इसमें अगर बात करें जिस तरह से सोलपुर गाड़ा की घटना के अलावा और भी कुछ शांतरशाह या अन्य घटनाओं को लेकर आप धरना प्रदर्शन एक समूह रूप से करने जा रहे हैं?
बिल्कुल, ये हमारा सर्व समाज का है और इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे कि शांतर शाह में एक लड़की का रेप कर दिया गया और उसको एक एक्सीडेंट का रूप दिया गया है, तो उसके खिलाफ भी है और वसीम के खिलाफ भी है।
ठीक है। हम देख रहे हैं जगह जगह आपके होर्डिंग्स लगे हुए हैं, पोस्टर्स लगे हुए हैं कि आप रुड़की नगर निगम क्षेत्र से मेयर पद के भावी प्रत्याशी भी बताए जा रहे हैं। तो रुड़की अगर क्षेत्र के विकास कार्यों की बात करें तो आपकी नज़र में कितने विकास कार्य रुड़की क्षेत्र में अभी तक हो चुके हैं और किस तरह से रुड़की शहर के विकास कार्यों को आप देखते हैं?
देखिए सर, अभी आप देख ही सकते हैं कि शहर का कितना बुरा हाल है, जगह जगह पर गड्ढे बने हुए हैं। अगर कल को कोई घटना होती है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? शहर के विधायक हों, सोए हुए हैं बिल्कुल लोग। आप देख सकते हैं कि मैं अभी भी देख रहा था तीन चार दिन पहले भी कि बीजेपी का झंडा लगा हुआ था। यहाँ बीजेपी के जिला पंचायत अध्यक्ष हों, जिला अध्यक्ष हों, विधायक हों, सारे नेता बड़े से बड़े रुड़की में पड़े हैं, लेकिन ये रोड का सुधार क्यों नहीं कर पा रहे हैं? आप पुल की समस्या देख लीजिए कि पुल कितना टाइम से बंद पड़ा है, क्या विधायक जी इतना भी नहीं कर पा रहे हैं?
लेकिन विधायक जी बोल रहे हैं उस समस्या के लिए वो काम कर रहे हैं और सरकार जल्दी जल्दी इसका काम करवाने जा रही है।
सर, मैं ये कहना चाहता हूँ दीपक भाई कि सरकार उनकी है, फिर भी इतना टाइम लग रहा है क्यों? मेरे ख्याल से डेढ़ साल से ज़्यादा हो गया है कि पुल बंद पड़ा है। लोगों को कितनी समस्या हो रही है, बच्चे डेढ़ डेढ़ घंटा लेट होते हैं, मतलब उनके जो पेरेंट्स हैं उनको भी दिक्कत होती है। तो ये तो प्योरिटी पे होना चाहिए ना ये काम। शहर का विकास बिल्कुल नहीं हो रहा। नगर निगम को देख लो आप, शहर में जो गंदगी है वो इतनी बड़ी बड़ी है कि बस आप पूछो मत।
चुनाव लड़ोगे कहाँ से? जिस
चुनाव लड़ेंगे वो रुड़की से ही लड़ेंगे। अगर हमारी पार्टी ने हमारे को टिकट दिया तो निश्चित तौर पे हम रुड़की से ही चुनाव लड़ेंगे।
जिस तरह से हम देखते हैं आप समाज कार्यों में आगे रहते हैं और कई लोगों की हेल्प भी आप करते हैं।
देखिए दीपक भाई, एक समाज सेवा करने का एक जुनून है अंदर, और वो जुनून इंशाअल्लाह हमेशा बना रहेगा कि हमारा कोई भी आदमी रुड़की में परेशान नहीं होना चाहिए। हम सर्व समाज के लिए काम करते हैं, हम ऐसा नहीं है कि हम अपने समाज के लिए काम करते हैं। आपने भी पहले हमारे प्रोग्राम कवर करे हैं, हम सर्व समाज के लिए काम करते हैं। और अभी एक हमारे जो वार्ड में है, एक बच्ची का हाथ टूट गया था, उसके जो पेरेंट्स हैं वो इतने सक्षम नहीं थे कि वो उसका इलाज करा पाए, तो हमारे द्वारा उसका इलाज भी कराया गया और वो बच्ची आज बिल्कुल ठीक है।
सुना ये थे हमारे साथ जमाल अहमद, जिन्होंने बताया कि किस तरह से ये शहर को आगे बढ़ाने जाने का काम करेंगे और लोगों की सेवा करने का काम करेंगे। और साथ ही बताया जो सबसे बड़ा मुद्दा पाँच अक्टूबर को हरिद्वार जिला कलेक्ट्रेट ऑफिस में जो एक विशाल धरना प्रदर्शन किया जाएगा, उसमें इनके साथ सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में युवा यहाँ से एकत्र होकर हरिद्वार ऑफिस पहुँचेंगे।